पुलिस को आदेश दिया है कि वे बिग बॉस के घर में जाएं और अर्शी को गिरफतार करें कोट ने यह आदेश जालन धर के एक वकील द्वारा अर्शी पर किये गए केस के संदर्ब में दिया है कुछ सालों पहले अर्शी ने अपनी सेमी यूट बॉडी पर तिरंगा बनवाया था इसी तरहे उन्होंने पाकिस्तान के जंडे को भी शरीर पर चिपकाई देखा गया था इसके बाद जालन धर के एक वकील ने उनके खिलाफ राश्ट्रे द्वज के अपमान का मामला दर्ज कराया था यह केस अभी ओपन है बीते सुमबार इस मामले में जालन धर कोट की ओर से अर्शी के खिलाफ गिर अफ़तारी वारंट जारी किया गया है रिपोर्ट्स के मताबिक यह तीसरा मौका है जब अर्शी कोट में ट्रायल के लिए मौजूद नहीं रही वहीं उनके खिलाफ गिर अफ़तारी का वारंट दूसरी बार जारी किया गया है रिपोर्ट्स में यह भी लिखा गया है कि अर्शी कोट से 15 जनवरी 2018 तक के लिए कोट से stay order ले लिया है एक पोटल से बाचीत में उन्होंने कहा सुमवा को जालंधर magistrate कोट से अर्शी कान के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी हुआ है मुझे फीवर था इस वज़े से मैं कोट में मौजूद नहीं रह सका अर्शी कान बिग बॉस के घर में है अर्शी एक अक्टूबर से बिग बॉस में है और इन तीन महीनों में कोट तीन बार मामले की सुनवाई कर चुका है फ्लिन ने यह बात भी साफ की कि अरेस्ट वारंट कैंसल नहीं किया गया है लेकिन पुलिस पंद्रह जन्वरी के बाद ही एक्शन भी ले सकती है